ऑलराइट, तो आज इस वीडियो में हम लोग एक कलर चेंज एंड vanish का सीक्वेंस सीखने वाला है। इसमें क्या होता है, इसमें आप एक कार्ड सेलेक्ट करते हो, उसको आप चेंज करते हो, फिर दोबारा वो चेंज होता है एंड फाइनली आप उसको vanish कर देते हो, ठीक है। तो ये वाला करने के लिए मैं जो है तीन, दो कलर चेंज और एक vanish का यूज़ करता हूँ, जो हो गया शेप शिफ्टर चेंज, फिर आपका अर्डनेस चेंज और साथ ही साथ जो हमारा बॉटम vanish रहता है उसके मदद से हम लोग vanish करने वाले हैं, ठीक है। तो चेंज को करने के लिए आप क्या करोगे, आप कोई भी कार्ड सेलेक्ट कर सकते हो। लेट से आप सेलेक्ट करते हो इस कार्ड को जो कि है फाइव ऑफ क्लब्स, ठीक है। अब ये जो फाइव ऑफ क्लब्स है, आपको क्या करना है, जब आप कार्ड को निकालोगे, ठीक है, ऐसे सेलेक्ट करके जब आप निकाल रहे हो, निकालने के बाद आप उसको फ्लिप करके डेक के ऊपर रखोगे, शो करोगे कार्ड को, तो यहाँ पे फाइव ऑफ क्लब्स है। इसके बाद आप क्या करोगे, इसके बाद आप एक साथ तीन कार्ड लिफ्ट करने वाले हो, ठीक है, ट्रिपल लिफ्ट। तो ट्रिपल लिफ्ट करने के लिए मैं रिफिल करके लिफ्ट करता हूँ, अगर आप चाहो तो आप पिंकी काउंट भी कर सकते हो। मैं ऐसे रिफिल करके तीन कार्ड लिफ्ट करता हूँ, ठीक है, वन टू थ्री, यहाँ पे टोटल तीन कार्ड है। तो तीन कार्ड ऐसे लिफ्ट करने के बाद यहाँ पे आप चेक कर सकते हो फाइव ऑफ क्लब्स है और उसके नीचे ace of hearts and king of spades है, ठीक है। तो लिफ्ट करने के बाद तीन कार्ड आपको एक साथ लिफ्ट करना है एज इन वन। फिर आप क्या करोगे, फिर आप जो है कॉर्नर पे होल्ड करोगे। तो यहाँ पे मैं रिंग फिंगर और थंब से होल्ड करता हूँ और होल्ड करने के बाद मेरा जो अभी लेफ्ट हैंड का रिंग फिंगर और थंब है वो ये दोनों कॉर्नर पे होल्ड करेगा, ठीक है। इसके बाद जो शेप शिफ्टर कलर चेंज है उसको करने के लिए आप क्या करते हो, आप सिंपली जो कार्ड है उसको, मतलब तीनों कार्ड को आप ऐसे नीचे की तरफ पुल करते हो आपका थंब और रिंग फिंगर से, एंड फिर आप थंब से रिलीज कर देते हो और उससे क्या होता है, वो जो कार्ड है वो फ्लिप हो जाता है, ठीक है। तो आप ऐसे पुल करके प्रेशर बिल्ड करते हो, फिर जब आप थंब से रिलीज करते हो तो ऑटोमेटिकली वो फ्लिप हो जाता है। बहुत बार क्या होता है कि पेपर कार्ड्स में जो कार्ड है उसमें एक बेंड आ जाता है तो अच्छे से फ्लिप नहीं होता है, ठीक है, कुछ इस तरीके का हो जाता है। इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप पहले कार्ड को जो है, जो आपका राइट हैंड है, ठीक है, उससे आप थोड़ा ऊपर की तरफ ऐसे बेंड करो, ज़्यादा नहीं करना है, बस थोड़ा सा करना है, एंड फिर आप शेप शिफ्टर जो चेंज है उसको एग्जीक्यूट करो। इससे काफ़ी इजीली और मतलब काफ़ी अच्छे से जो है कार्ड फ्लिप हो जाएगा और लगेगा कि जो फाइव ऑफ क्लब्स है वो चेंज होके एस ऑफ हार्ट्स बन चुका है, ठीक है। तो ये चेंज करने के बाद आप क्या करोगे, जो तीनों कार्ड है इसको आप डेक के ऊपर रखोगे। इसके बाद आप अर्डनेस चेंज करने वाले हो दोबारा। तो अभी एस ऑफ हार्ट्स को हम लोग चेंज करेंगे किंग ऑफ स्पेड्स में। तो आप क्या करोगे, आप सिंपली हाथ को एम्प्टी शो करोगे। उसके बाद जो एस ऑफ हार्ट्स है उसको आप थोड़ा सा आगे पुश करोगे, क्योंकि अभी ये जो किंग है इसको हमको स्लाइड करके निकालना है। तो आप इसको ऐसे थोड़ा सा पुश करोगे कवर में, ठीक है, आप हाथ को ऐसे कवर करके रखोगे पुश करने के बाद, एंड फिर आपका जो पाम का ये वाला हिस्सा है इससे आप सिंपली जो किंग है उसको आप ऐसे स्लाइड करके निकालोगे बाहर, एंड फिर आप आगे की तरफ ले जाओगे और डेक के साथ जब वो स्क्वायर अप हो जाएगा तब आपको जो इंडेक्स फिंगर से इस कार्ड को ऐसे पुश कर देना है, ठीक है। तो ये चीज़ सब कवर में होगा, आपका जो हाथ है वो कवर करेगा ऐसे पीछे की तरफ आगे की तरफ जाने की तरफ, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप ऐसे आगे की तरफ पुश करोगे, फिर आप ऐसे स्लाइड करके निकालोगे इस कार्ड को, इसको आप डेक के ऊपर रखोगे एंड फिर इंडेक्स फिंगर से इसको जल्दी से पुश करके आप रिमूव करके दिखाओगे कि एस ऑफ हार्ट्स जो है वो चेंज हो चुका है किंग ऑफ स्पेड्स में, ठीक है। तो ये सेकंड चेंज हो गया। वन मोर टाइम मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले आप करते हो शेप शिफ्टर चेंज, तो यहाँ पे फाइव ऑफ क्लब्स है, फ्लिप करके आप रखते हो, तीन कार्ड लिफ्ट करते हो एक साथ, फिर आप शेप शिफ्टर चेंज करते हो एंड फिर आप जो है अर्डनेस चेंज करते हो, ठीक है। तो आप अगर चाहो तो आप अर्डनेस चेंज भी कर सकते हो या फिर आप इसको चेंज कोई और चेंज भी आप कर सकते हो। लेट से आप अगर चाहो तो आप जो कार्डिनी चेंज होता है, ठीक है, वो कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो वो आपके ऊपर है। मैं अर्डनेस वाला करता हूँ, वो ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि एक साथ अगर आप दो दो थोड़ा डिफिकल्ट चेंज का यूज़ करोगे, पहले आपने शेप शिफ्टर कर लिया, फिर अगर आप कार्डिनी करते हो तो चांसेस है कि वो फेल हो जाएगा। तो उसी रीज़न की वजह से मैं पहले शेप शिफ्टर करता हूँ और फिर एक ईजियर वर्जन जो कि अर्डनेस चेंज है वो मैं एग्जीक्यूट करता हूँ, ठीक है। तो आप ऐसे अर्डनेस चेंज करना एंड चेंज करने के बाद आप क्या करोगे, अभी बात करते हैं vanish का, ठीक है। तो vanish करने के लिए आपका जो हाथ है, ठीक है, जो लेफ्ट हैंड है वो बेसिकली अभी जो बॉटम कार्ड है उसको पुश करेगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक कार्ड पुश करोगे और ये चीज़ आप तब करोगे जब आपका जो हाथ है वो ऐसे कवर करेगा, ठीक है, ये वाले एरिया को। तो आप ऐसे इसको पुश करते हो जो बॉटम vanish करने के लिए एंड फिर आप उस कार्ड को ऐसे ट्रांसफ़र करते हो इस हाथ में, आपका जो राइट हैंड है पाम में, एंड फिर आप इसको जो है लेके डेक के ऊपर स्क्वायर अप करके vanish एग्जीक्यूट कर देते हो, ठीक है। तो आप सिंपली ये जो तीनों फिंगर है, तीनों फिंगर से इस कार्ड को आप आगे की तरफ पुश करोगे जब आप ऐसे कवर करके रखते हो पूरे डेक को, एंड फिर आप इसको पाम में लेके कुछ इस तरीके से vanish कर सकते हो। तो इसी तरीके से आप जो है ये दो बार कलर चेंज और vanish का सीक्वेंस कर सकते हो। एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले फाइव ऑफ क्लब्स है, यहाँ पे आप जो है तीन कार्ड लिफ्ट करते हो, ठीक है, वन टू थ्री। लिफ्ट करने के बाद आप क्या करोगे, पहले shape shifter colour change execute करोगे, एस ऑफ हार्ट्स में चेंज हो चुका है। इसके बाद आप अर्डनेस चेंज करते हो, ठीक है, ये थोड़ा एक्सपोज्ड एंगल है पीछे की तरफ से, एंड फिर फाइनली आप जो है vanish कर देते हो, ठीक है। एंड या दैट्स इट. अगर आपको ये पूरा ट्रिक पसंद आया होगा, ये पूरा सीक्वेंस पसंद आया तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर देना। चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। अभी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you for watching.